हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को प्रेपोजिशन पार्ट नाइन में बतलाने वाला हूँ use of after, before and at क्या। तो चलिए शुरू करते हैं। after से शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे दिया गया है, पहला मीनिंग है इसका बाद में, जैसे कोई टाइम दिया हुआ होगा उसके बाद, जैसे I shall come after five o'clock, मतलब क्या हुआ कि मैं आऊँगा पाँच बजे के बाद। तो बाद एक मीनिंग आ गया इसका। उसके बाद दूसरा मीनिंग है पीछे, जैसे मान लीजिए आप किसी के पीछे दौड़ते हैं या भागते हैं, किसी का पीछा कर रहे हैं, तो आप उस केस में after का यूज़ कर सकते हैं। जैसे he ran after his friends, मतलब क्या हुआ कि वो दौड़ा अपने दोस्तों के पीछे। अब इस तरह से after का मीनिंग एक आ गया पीछे। अगला यहाँ पे दिया गया है के विषय में, मतलब के बारे में, जैसे यहाँ पे दिया गया है sentence the policeman inquired after you, मतलब क्या हो गया यहाँ पे कि पुलिस मैन जो है उसने आपके बारे में इंक्वायरी की, तो किसी के बारे में जो है आप यूज़ कर सकते हैं इसको after का इस मीनिंग में। उसके बाद है अगला मीनिंग के बावजूद, जैसे after all my efforts I couldn't pass, जैसे मान लीजिए कोई एग्ज़ाम देना था और अपने सारी कोशिशों के बावजूद, मतलब कि जो एफर्ट्स की थी मैंने, उसके बावजूद जो है मैं पास नहीं कर पाया, तो ये चीज़ हो गया के बावजूद के मीनिंग में। आगे है before का, तो देखिए before का मतलब होता है पहले, बताया गया है के पहले, तो इसको कैसे यूज़ किया गया है सेंटेंस में, जैसे कोई टाइम दिया गया उससे पहले, जैसे she will reach before six o'clock, मतलब छः बजे से पहले वो पहुँच जाएगी। उसके बाद अगला मीनिंग दिया है सामने, before का एक मीनिंग होता है सामने, जैसे शी स्टूड before मी, मतलब क्या हुआ कि वह मेरे सामने मतलब खड़ी हुई, स्टूड का मतलब क्या हो गया, खड़ी हुई। अगला यहाँ पे मीनिंग दिया गया है प्राथमिकता, मतलब किसी चीज़ को हम प्राथमिकता देते हैं, प्रेफरेंस देते हैं, तो उस केस में हम लोग जो है before का यूज़ करते हैं। जैसे I would die before I lie, मतलब क्या होगा कि मैं मरना पसंद करूँगा झूठ बोलने से पहले, मतलब कि एक, एक तरह से झूठ बोलना को जो है वो उतना प्राथमिकता नहीं दिया गया है, मरने को ज़्यादा प्राथमिकता दिया गया है यहाँ पे। अगला है यूज़ एट का, तो एट का जो यूज़ है वो देख लीजिए, यहाँ पे बतलाया गया सबसे पहला यूज़ इसका निर्देश दिया गया स्थान, मतलब किसी निर्देशित स्थान को दर्शाने के लिए, जैसे she is at your office, मतलब क्या हुआ कि वह है तुम्हारे ऑफिस में। तो एक ऑफिस एक स्थान है और उस दिए गए निर्देशित स्थान को दर्शाने के लिए, मतलब कि उस स्थान पे कोई है तो ये बतलाने के लिए हम लोग एट का यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। तो इसी तरह से कर सकते हैं, जैसे एट ऑफिस, एट स्कूल, इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं सेंटेंस किसी भी जगह को बतलाने के लिए।
आगे बतलाया गया है काम में व्यस्त होना। एक और मीनिंग होता है जैसे I am at work मतलब क्या हो गया कि मैं काम पर हूँ मतलब कि काम में व्यस्त हूँ। राहुल इज़ एट प्ले मतलब क्या हुआ कि राहुल जो है वो खेल में व्यस्त है, खेल कर रहा है। आगे बतलाया गया इसका एक और मीनिंग है निश्चित समय मतलब एक फिक्स समय के साथ जो है हम लोग इसका यूज़ करते हैं। जैसे he arrived at four o'clock मतलब क्या हुआ कि चार बजे पक्का टाइम पर जो है वो पहुँच गया था। तो एट का मीनिंग क्या हो गया? फिक्स टाइम बतलाने के लिए किसी समय पर कोई काम होता है तो एट का यूज़ करेंगे। उसके बाद है की उम्र में, जैसे यहाँ पे देख लीजिए she went there at sixteen यहाँ पे द एज ऑफ़ जो है ये मीनिंग आ रहा है एट के साथ कि वो वहाँ गई सोलह वर्ष में मतलब सोलह वर्ष की उम्र में। तो ये द एज ऑफ़ यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए दे दिया है, ये नहीं भी दीजिएगा तो भी सेंटेंस का मीनिंग निकल जाता है एट के द्वारा। मतलब क्या आता है कि वो वहाँ गई सोलह वर्ष में मतलब सोलह वर्ष की उम्र में। अगला है यहाँ पे मीनिंग दिया गया है श्रृंखला बतलाने के लिए, जैसे at first at the second at the third या एट लास्ट हम लोग सेंटेंस में यूज़ करते हैं कभी कभी आगे है इसका मीनिंग की दर से। जैसे यहाँ पे दिया गया है sentence I bought it at Rs sixteen मतलब क्या हुआ कि मैंने इसे खरीदा सोलह रुपये में तो सोलह रुपये की दर से भी कह सकते हैं। जैसे शी बोरोड मनी जैसे उसने पैसे बोरो किए, कर्ज लिए किसी से एट फाइव परसेंट इंटरेस्ट मतलब पाँच प्रतिशत इंटरेस्ट की दर से। ठीक है तो की दर से का मीनिंग एक आ जाता है एट का। आगे बतलाया गया है कि दिशा में मतलब किसी दिशा में जैसे टारगेट जब बतलाना हो, खास करके देखिएगा कि टारगेट दिया गया होगा, जैसे लुक एट द वॉल है तो हम जब देखते हैं दीवार को तो वो हमारा टारगेट बन जाता है एक तरह से, और किसी न किसी दिशा में ही देख रहे हैं एक तरह से तो किसी न किसी दिशा में कोई काम हो रहा है और वो एक तरह का टारगेट है तो हम लोग एट का यूज़ करते हैं। जैसे the ox ran furiously at my friends at my friend मतलब क्या हो गया कि जो ऑक्स है, ठीक है, वो बहुत ही फ्यूरियसली जो है वो दौड़ा। अब किस दिशा में? तो मेरे फ्रेंड की दिशा में, जिस दिशा में मेरा फ्रेंड था तो उसकी तरफ़ वो दौड़ा।